चलिए शुरू करते हैं उत्तराखंड टेस्ट सीरीज़ का भाग सोलह। यहाँ भी हम देखेंगे कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को। तो शुरू करते हैं उत्तराखंड टेस्ट सीरीज भाग सोलह। तो आज का हमारा पहला प्रश्न है, चलिए देखते हैं। इनमें से कौन सा एक कुमाऊं विश्वविद्यालय का परिसर नहीं है? तो इन चारों में से तीन कुमाऊं विश्वविद्यालय के परिसर हैं और एक नहीं है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा हल्द्वानी। अल्मोड़ा, नैनीताल और भीमताल में कुमाऊं विश्वविद्यालय के तीन परिसर हैं। अगला प्रश्न, आईआईटी रुड़की को कब विश्वविद्यालय का दर्जा मिला? तो आईआईटी रुड़की जो हमारा विश्वविद्यालय है उसको विश्वविद्यालय का दर्जा किस वर्ष मिला? तो इसका सही आंसर है उन्नीस सौ उनपचास में उसे विश्वविद्यालय का दर्जा मिला। अगला प्रश्न, उत्तराखंड संस्कृति पत्रिका कहाँ से छपती है? तो उत्तराखंड संस्कृति जो पत्रिका है वो कहाँ से छपती है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा पौड़ी। अगला प्रश्न, उत्तराखंड प्राविधिक शिक्षा एवं परीक्षा परिषद कहाँ स्थित है? तो उत्तराखंड तकनीकी जो शिक्षा का प्राविधिक शिक्षा एवं परीक्षा परिषद है वो कहाँ स्थित है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा रुड़की में। और उत्तराखंड प्राविधिक निदेश शिक्षा का निदेशालय जो स्थित है वो है श्रीनगर में। तो अगला प्रश्न है हमारा, डॉक्टर ग्रियर्सन ने गढ़वाली की कितनी बोलियां मानी है? तो डॉक्टर ग्रियर्सन ने जो गढ़वाली भाषा की बोलियों का वर्गीकरण किया है तो उन्होंने कितनी बोलियां मानी है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा आठ। भाषा विज्ञान डॉक्टर ग्रियर्सन। अगला प्रश्न, गुरुकुल कांगड़ी विश्वविद्यालय कब हरिद्वार के कांगड़ी में स्थानांतरित हुआ? तो हम सब जानते हैं कि उन्नीस सौ में स्वामी श्रद्धानंद ने गुरुकुल कांगड़ी की स्थापना की थी गुजरोवाला पंजाब में। तो ये गुरुकुल कांगड़ी विश्वविद्यालय कब उन्नीस हरिद्वार के कांगड़ी में स्थानांतरित हुआ? तो ये हुआ था उन्नीस सौ दो में। अगला प्रश्न, जीबी पंत विश्वविद्यालय की स्थापना कब हुई? तो जो जीबी पंत विश्वविद्यालय है हमारा गोविंद वल्लभ पंत कृषि विश्वविद्यालय, तो उसकी स्थापना पंतनगर में कब हुई? तो इसका सही आंसर है सत्रह नवंबर उन्नीस सौ साठ को जीबी पंत विश्वविद्यालय की स्थापना पंतनगर में हुई। अगला प्रश्न हमारा, राज्य में स्कूल चलो अभियान कब से शुरू हुआ? तो राज्य का जो स्कूल चलो अभियान है वो कब से शुरू हुआ? तो इसका सही आंसर हो जाएगा एक जुलाई दो हज़ार एक तक स्कूल चलो अभियान शुरू हुआ एक जुलाई दो हज़ार एक को। अगला प्रश्न, देव संस्कृति विश्वविद्यालय किस जनपद में स्थित है? तो जो हमारा विश्वविद्यालय है देव संस्कृति विश्वविद्यालय वो किस जनपद में स्थित है? तो इसका सही आंसर है हरिद्वार। अगला प्रश्न, देवभूमि मुस्कान योजना कब से शुरू हुई? तो जो बालिकाओं के लिए शुरू हुई देवभूमि मुस्कान योजना वो कब से शुरू हुई? तो इसका सही आंसर है दो हज़ार नौ। अगला प्रश्न, बुरोसंग किसकी रचना है? तो गढ़वाली भाषा की प्रारंभिक रचनाओं में से एक है बुरोसंग, तो ये किसकी रचना है? तो वो है हर्षपुरी की। अगला प्रश्न, वीर चंद्र सिंह गढ़वाली राजकीय मेडिकल कॉलेज की स्थापना कब हुई? तो वीर चंद्र सिंह गढ़वाली राजकीय मेडिकल कॉलेज, पहले तो ये है कहाँ? तो ये है श्रीनगर पौड़ी गढ़वाल में। तो वीर चंद्र सिंह गढ़वाली में राजकीय मेडिकल कॉलेज की स्थापना हुई थी दो हज़ार आठ में। अगला प्रश्न, स्वामी राम हिमालयन विश्वविद्यालय को डीम्ड विश्वविद्यालय का दर्जा कब मिला? तो जॉली ग्रांट जहाँ जिससे संबंधित है स्वामी राम हिमालयन विश्वविद्यालय ट्रस्ट विश्वविद्यालय को डीम्ड विश्वविद्यालय का दर्जा कब मिला? तो इसका सही आंसर हो जाएगा 2007 में, जबकि 2006 में मिला था पतंजलि योगपीठ को। अगला प्रश्न, स्कूल चलो अभियान किस आयु वर्ग के बच्चों हेतु चलाया गया? तो एक जुलाई 2001 से जो हमारा शुरू हुआ स्कूल चलो अभियान, वो किस आयु वर्ग के बच्चों के लिए शुरू हुआ था? तो इसका सही आंसर है वो छः से चौदह आयु वर्ग के बच्चों के लिए शुरू हुआ था। अगला हमारा प्रश्न है, डीएवी कॉलेज देहरादून की स्थापना कब हुई? तो डीएवी कॉलेज देहरादून में स्थापित है। तो इसकी जो स्थापना हुई थी वो देहरादून में हुई थी 1902 में। इस डीएवी का अर्थ होता है दयानंद एंग्लो वैदिक विश्वविद्यालय। दिगांश अभिलेख कहाँ से प्राप्त हुआ है? तो दिगांश अभिलेख जो प्राप्त हुआ है वो हुआ है हमारा पिथौरागढ़ से। अगला प्रश्न है, काल्प योजना संबंधित है। तो काल्प योजना किससे संबंधित है? तो काल्प योजना उत्तराखंड में चलाई गई थी कंप्यूटर शिक्षा हेतु। अगला प्रश्न, रुड़की कॉलेज को आईआईटी का दर्जा कब मिला? तो जो हमारा रुड़की विश्वविद्यालय है उसको आईआईटी का दर्जा कब मिला? वो सातवां आईआईटी बना भारत का, तो उसको आईआईटी का दर्जा मिला था इक्कीस सितंबर 2001 को। अगला हमारा प्रश्न, उत्तरा पत्रिका कहाँ से छपती है? तो कई सारी पत्रिकाएँ छपती उत्तराखंड में अलग अलग स्थानों से, तो उसमें से एक प्रमुख पत्रिका है उत्तर उत्तरा, ये हमारी जो छपती है ये छपती है पिथौरागढ़ से, पिथौरागढ़ से छपती है उत्तरा। अगला प्रश्न, वीरचंद सिंह गढ़वाली औद्यानिकी एवं वानिकी विश्वविद्यालय की स्थापना 2011 में कहाँ की गई? तो वीरचंद्र सिंह गढ़वाली औद्यानिक औद्यानिकी एवं वानिकी विश्वविद्यालय की स्थापना 2011 में हुई, तो ये हुई थी भरसार पौड़ी गढ़वाल में। और इस औद्यानिकी विश्वविद्यालय के आगे वीरचंद्र सिंह गढ़वाली 2015 में जोड़ा गया था। तो वीरचंद्र सिंह गढ़वाली औद्यानिकी एवं वानिकी विश्वविद्यालय है भरसार पौड़ी में, जिसकी स्थापना हुई 2011 में। अगला प्रश्न, फालदा खोटी किस कुमाऊनी वर्ग की बोली है? तो कुमाऊनी भाषा को चार वर्गों में बांटा गया है और फालदा कोटी उनमें से किस वर्ग की बोली है? तो इसका सही आंसर है पश्चिमी कुमाऊनी। जो पश्चिमी कुमाऊनी है वो बोली जाती है फालदा कोटी, अल्मोड़ा और नैनीताल के कुछ हिस्सों में। अगला प्रश्न, त्रिलोचन पांडे ने कुमाऊनी भाषा को कितने वर्गों में बांटा? तो अभी हमने बात की है कि त्रिलोचन पांडे ने जो भाषाविद हैं उस कुमाऊं के, उन्होंने कुमाऊनी भाषा को कितने वर्गों में बांटा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा कुमाऊनी भाषा को उन्होंने चार वर्गों में बांटा, जबकि कुमाऊनी की कुल बोलियां हो जाएंगी बारह, बारह बोलियां और वर्ग हो जाएंगे चार। तो त्रिलोचन पांडे ने कुमाऊनी को चार भाषा वर्गों में बांटा। तो ये था हमारा आज का टेस्ट सीरीज।